जे हिन दोस्तों आपका फिर से अपने इंडियन फनी फार्मर चैनल पे स्वागतें दोस्तों हमने कुछ दिन पहले एक युडियो अपलोड किया था उस युडियो में आपको बताया था कि मुर्गी पालन में साप सपाई का कितना ध्यान रखा जाना जाए और अगर आपने ध्यान नहीं रखा तो आपको किसकी समस्याओ का सामना करना पड़ सकता है तो चलों आपको इसी वीडियो में वही बात पताने वाले हम उससे पहले आपने अभी तक हमरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बाजो कि जो बेलाइकने उसे दाबाए ताके आने वाले हर वीडियो कि जान करें आपके पास जल से जल पहुश सकें और दोस्तों आप एक क्या करते हो कि वीडियो आदूरा देखते हो आदूरा देखने की बज़े से क्या होता है जो मैं बाद में कुछ अच्छ जान करें बताता हूँ तो आप लिख कर जाते हो और कुछ भी गलत कर देते हो इस वीडियो में मैं आपको वह बाताने जा रहा हूँ कि आधूरी जान करी कर नतिजा हमें घाते की होता है तो देखो इस में भी उसने कहा था कि जो उसका पिंज़राएं खोल रहता है उसके साप सपई को दर किनार कर दिया था और साप नहीं किया था तो पिंजरे को साप न करने के कारण क्या हुआ उसके जो मुर्गी के छोटे-छोटे बच्चे भी मरने लगे आप चलो आपको दिखाते हो भी दोस्तों क्या होता है मुर्गी के खुड़े के अंदर या मुर्गी के वह शरीर के उपर अगर कुछ वपा बोलते हैं उससे कई किड़े भी बोलते हैं वो किड़े आने के बाद अगर आप इलाज करते हो तो उससे आपको बहुत सारा जो फायदा है वो नहीं मिलेगा तो आपको क्या करना है वो किड़े आए ही नहीं ऐसा ही कुछ करना है तो वो किड़े ना आए इसके लिए आपको जो पिंजरा रहता है उसकी साप सपय पर बह आप सकते हो आप यह बच्चे जो मुर्गी का मरगा है सपेत और जो ब्लाक है वा भी मरने के कागार पर है तो चलो आपको देखाते हैं आपने पहले देखाऊगा यह बच्चे भोत तंद्रूस्ते और अच्छे दे लेकिन क्या हुआ इसने आधी-आधी ग्यान में कोई करना चाहते हो तो पूरी की पूरी हसिल करें क्यूंकि आधुर अग्यान जो होता हमेशे के लिए गात की रहता है उस जानकारी को हसिली करने का प्रयास ना करें दोस्तों इस चुजों को अगर आपके पास भी ऐसी ही समस्य है तो हम आगले वीडियो में आपको बताएंगे कि चुजे आपके ना मरे और जल से जल बड़ा हो सके तो उसके लिए हम आलक से वीडियो अपलोड करने वाले तो उसके लिए हमारे चैनल पर बने रहे और वीडियो पसंदाई हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और हमारे वीडियो को शेर करना ना भूले तो चलो मिलते आगले युडियो में